Welcome dear students, today we solve some questions of Indus valley civilization. तो जो सिंधु सभ्यता है जिसका मेच्योर काल है वो 2300 ईसा पूर्व से लेकर के 1750 ईसा पूर्व था और इस सभ्यता को हड़प्पा हड़प्पा सभ्यता के नाम से भी जाना जाता है। तो इसके कुछ क्वेश्चन अपन हल करते हैं और इससे पहले के जो क्वेश्चन हैं वो पहले के वीडियो में हल किए हुए हैं। तो निम्नलिखित में से कौन सा हड़प्पीय नगर दो भागों में विभक्त था? ऊँची गढ़ी और निचला शहर। तो देखो स्टूडेंट्स, आपको मालूम है कि सिंधु सभ्यता के जो शहर हैं वो दो भागों में विभाजित थे। एक तो पश्चिम की ओर गढ़ी क्षेत्र था जो ऊँचा हुआ करता था और पूर्व के अंदर शहर था जो नीचे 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 हुआ करता था। तो इनके अंदर कौन कौन से शहर हैं वो इसमें विभक्त थे। तो हड़प्पा बिल्कुल था, मोहनजोदड़ो ये भी था, कालीबंगा ये भी गढ़ी और शहर में था और सूरकोटड़ा ये नहीं था। और इसके अलावा आपको मालूम होना चाहिए कि धोलावीरा के अंदर मध्यमा यानी कि गढ़ी और शहर के बीच में एक मध्यमा और पाया जाता है। तो इसका आंसर हो गया आपका ए, ब एवं स, यानी थर्ड आंसर इसका कर लो, तीसरा इसका आंसर कर लो। आगे अपन देखते हैं, सही कथन की पहचान करो। अपन को सही कथन की पहचान करनी है। सिंधु घाटी के नगरों की घेराबंदी नहीं होती थी। भाई नगरों की घेराबंदी नहीं होती थी, सिर्फ गढ़ी की घेराबंदी होती थी, सिर्फ निचले शहर की घेराबंदी होती थी, गढ़ी और निचले शहर दोनों की घेराबंदी होती थी। तो इसके अंदर आप देखो कि ये जो घेराबंदी है वो गढ़ी और निचले शहर दोनों की होती थी, जिससे कि जो नगर है उसकी सुरक्षा की जा सके। तो इसका आंसर चार आ गया। क्या आ जाएगा इसका आंसर? चार आ जाएगा एक सौ बयालीस का। एक सौ तैंतालीस देखना, मोहनजोदड़ो का विशाल स्नानागार। मोहनजोदड़ो का विशाल विशाल स्नानागार जो गढ़ी क्षेत्र में आता है और एक बड़ी इमारत थी और इसका जो आपको लंबाई चौड़ाई और गहराई है वो ग्यारह पॉइंट अट्ठासी into seven point zero one into two point four three metre थी और जिसकी जो फर्श है वो पक्की ईंटों की बनी हुई थी। और इस मोहनजोदड़ो का ये जो स्नानागार है ये कोई धार्मिक अनुष्ठान में काम में आया करता था और इसके उत्तरी और दक्षिणी सिरों के ऊपर नीचे उतरने के लिए सीढ़ियाँ बनी हुई थी। तो इसके बारे में क्या पूछा था? पूछ रहे अनुष्ठानिक स्नान के लिए, बिल्कुल सही है। पुरोहितों के स्नान के लिए, सिर्फ स्त्रियों के स्नान के लिए, जल क्रीड़ा के लिए। तो इसका आंसर क्या आ जाएगा? एक आ जाएगा। एक सौ तैंतालीस के अंदर आप आंसर एक कर लो। आगे देखो, लोथल का गोदीवाड़ा, गोदीवाड़ा यानी डॉकयार्ड, यानी जो नाव वगैरह आने जाने का जो लंगर है वो किस नदी से जुड़ा हुआ था? तो सीधी सी बात है, लोथल है वो भोगवा नदी के किनारे पर है, तो ये भोगवा नदी से जुड़ा हुआ था, तो आंसर इसका थर्ड आ जाएगा। आप 145 नंबर क्वेश्चन देखो, हड़प्पीय धर्म एक लक्षण के रूप में मातृ देवी की पूजा हड़प्पा संस्कृति के सभी प्रमुख नगरों में प्रचलित थी। हड़प रीजन बता रहा है फिर, हड़प्पा और मोहनजोदड़ो से पक्की मिट्टी की स्त्री आकृतियां बड़ी संख्या में प्राप्त हुई हैं। तो बिल्कुल सही है कि यहाँ पर मातृ देवी की पूजा की जाती थी और इसका जो प्रमाण अपन को क्या मिलता है कि वहाँ पर बहुत सारी टेराकोटा की आकृतियाँ अपन को मिलती हैं। तो ए और आर दोनों सही हैं, आर ए की सही व्याख्या है, तो 145 का आंसर अपना एक हो गया, ये एक आंसर इसका हो गया, तो यहाँ पर आप एक कर लेना। एक सौ छियालीस देखो, खेतों की सिंचाई के लिए सिंधुवासी सामान्यतः किस प्रकार की व्यवस्था करते थे? गड्ढों में जल संचित किया जाता था, पक्की नहरों का निर्माण किया गया जाता था, खेतों में कुएं खुदवाए गए, शहरों की नलियां खेतों में बहाई जाती थी। तो ये लोग गड्ढों में जल सिंचित करने का काम करते थे। तो इसका एक सौ छियालीस का आंसर एक आ जाएगा। क्या आ जाएगा? एक सौ छियालीस का आंसर एक आ जाएगा। एक सौ सैंतालीस में देखो, निम्नलिखित में से किस अनाज की खेती सिंधु घाटी में कम होती थी? तो कौन सी खेती कम होती थी? धान, गेहूं, जौ और कपास। तो इनमें तो जो सिंधु घाटी सभ्यता है उसमें धान की खेती है वो कम हुआ करती थी, बाकी जौ, गेहूं और कपास की खेती खूब हुआ करती थी। तो एक सौ सैंतालीस में आंसर क्या आ गया? इसका आंसर एक आ गया। क्या आ गया इसका आंसर? धान एक कर दो इसके अंदर। क्यों? अगला है सुमेलित कीजिए। अगला क्या है? सुमेलित कीजिए। तो इसके अंदर अपन को कुछ तो स्थल दिए गए हैं। क्या दिए गए हैं? स्थल दिए गए हैं, सिंधु स्थल हैं और उनका उत्खनन वर्ष है वो दिया गया है। तो कोट दीजी है, इसका उत्खनन उन्नीस सौ पचपन ईस्वी में हुआ था, रोपड़ का उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में हुआ था, बनावली का उन्नीस सौ तिहत्तर में हुआ था और धोलावीरा है इसका उन्नीस सौ नब्बे इक्यानवे में हुआ था। तो इसका आंसर हो गया ये एम ए एक, ब में दो, स में तीन और द में चार, तो एक आंसर हो गया इसका। कौन सा आ जाएगा? नंबर वन आंसर आ जाएगा। तो ये इसके बाकी आंसर हैं। अब आगे देखते हैं, निम्नलिखित में से किस वस्तु का निर्यात मेलुहा से होता था जिसकी हड़प्पा संस्कृति के क्षेत्र से पहचान की जाती है? यानी हड़प्पा संस्कृति से कौन-कौन सी चीज़ें हैं जिनका निर्यात है वो दूसरे देशों के अंदर होता था। तो इसके अंदर ए काली लकड़ी, ब हाथी दांत, स सोना और द शीशा। तो अपन अपन को इसके कूट का चयन करना है। तो काली लकड़ी का निर्यात भी होता था, हाथी दांत का भी होता था और सोना का भी होता, लेकिन शीशा का निर्यात नहीं होता था। तो इसका आंसर आ गया ए ब एम से, तो आंसर इसका एक कर लो।
आगे देखो, सिंधु घाटी में मिट्टी के बर्तन किस प्रकार बनाए जाते थे? तो सिंधु घाटी में जो मिट्टी के बर्तन हैं वो चाक पर बनाए जाते थे, बिना चाक के सांचे में डालकर मिट्टी के लोदे को हाथ के, तो कैसे बनाए जाते थे? चाक से बनाए जाते थे। किस प्रकार से? यानी ये लोग चाक से अपने बर्तन बनाते थे। तो इसका आंसर एक आ जाएगा। सिंधु घाटी के बर्तनों पर किस प्रकार के चित्र नहीं मिलते हैं? ज्यामितीय चित्र तो सबसे ज़्यादा मिलते हैं, ज्यामितीय चित्र तो पशु पक्षियों के चित्र भी मिलते हैं, शासकों के चित्र नहीं मिलते हैं और प्राकृतिक दृश्यों के चित्र भी मिलते हैं। तो आंसर क्या आ गया? थर्ड इसका आंसर आ गया, आंसर तीन। तांबे की इक्का गाड़ी कहाँ से मिली है? तो तांबे की इक्का गाड़ी है वो अपन को कहाँ से मिली? लोथल से नहीं मिली, मोहनजोदड़ो यहाँ से भी नहीं मिली, चन्हूदड़ो से भी नहीं मिली, हड़प्पा, हड़प्पा से अपन को तांबे की इक्का गाड़ी है वो मिल को अपन को मिलती है। आगे एक सौ तिरपन में देखो, किस धातु की बनी मोहरें सिंधु सभ्यता में नहीं मिली हैं? तो सिंधु सभ्यता के अंदर जो मोहरें हैं, पत्थर, हाथी दांत, मिट्टी और टीन, तो इनमें से कौन सी की अपन को नहीं मिली? तो पत्थर की भी मिली है, हाथी दांत की मिली है, मिट्टी की मिली, लेकिन टीन की मोहरें अपन को नहीं मिली हैं। तो इसका आंसर चार आ जाएगा। सिंधु वासियों को चांदी कहाँ से मिलती थी? तो सिंधुवासी हैं वो चांदी मुख्य रूप से इनको अफगानिस्तान से मिलती थी। कहाँ से मिलती थी? अफगानिस्तान से। तो इसका आंसर एक आ गया। किस देश के साथ सिंधु सभ्यता का व्यापारिक संपर्क नहीं था? तो अफगानिस्तान के साथ में तो था ही, चीन, चीन के साथ में नहीं था, ईरान के साथ में भी था और मेसोपोटामिया या इराक के साथ में भी था। तो इसका आंसर थर्ड आ गया। क्या आ गया? थर्ड आ गया। किस स्थान से प्राप्त अभिलेखों में मेलुहा का उल्लेख किया गया है? मेलुहा है उसके कहाँ के अभिलेखों में इसका उल्लेख किया गया है? तो सुमेर के जो अभिलेख हैं उनके अंदर अपन को मेलुहा का उल्लेख मिलता है। सही कथन का चयन करें। सिंधु घाटी सभ्यता में सुमेर के समान मंदिर थे। तो सिंधु घाटी सभ्यता में तो मंदिर थे ही नहीं। सिंधु घाटी सभ्यता में, सिंधु घाटी सभ्यता में सुमेर के समान मंदिर नहीं थे। सिंधु घाटी सभ्यता में सुमेर से मिलते जुलते कुछ मंदिर थे और सिंधु घाटी सभ्यता में शिव के मंदिर थे। तो सिंधु घाटी सभ्यता में सुमेर के समान मंदिर नहीं थे, यानी सुमेर जैसे मंदिर यहाँ पर नहीं थे। तो इसका आंसर दो आ गया। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? ए, सिंधुवासियों को दशमलव पद्धति का ज्ञान था, बिल्कुल था साहब। सिंधुवासियों के सामूहिक व्यापार के प्रमाण मिलते हैं, सामूहिक व्यापार होता था। सिंधुवासी विविध माप के बांटों का प्रयोग करते थे, यानी अलग-अलग तरह के जो वा-, वाट हैं उनका वो प्रयोग करते थे, तो ये भी सही है।
और सिंधु वासियों के बाट 18 के अनुपात में थे, तो ये गलत है क्योंकि इनके जो बाट हैं वो 16 के अनुपात में थे। तो ए, ब और स सही आ जाएगा, तो इसमें आप आंसर ए कर लो। 159 निम्नलिखित में से कौन से कथन सत्य हैं, यानी नीचे दिए गए कुछ कथन हैं उनमें कौन से सत्य हैं वो अपन को देना है। तो पहला कथन है स्टुअर्ट पिगोट के अनुसार सिंधु प्रदेश के शासन पर पुरोहित वर्ग का अधिकार था। सिंधु जो प्रदेश है उसके शासन के ऊपर किसका अधिकार था? पुरोहित वर्ग का अधिकार था। हंटर के अनुसार स्टुअर्ट पिगोट ने कहा था कि हड़प्पा और मोहनजोदड़ो है वो इस प्रदेश की संयुक्त राजधानियां थी, ये भी ध्यान रखना। हंटर के अनुसार मोहनजोदड़ो का शासन राजतंत्रात्मक न होकर जनतात्मक था, तो ये भी सही है, ऊपर वाला भी सही है। मेके ने कहा मोहनजोदड़ो का शासक एक प्रतिनिधि शासक शासन के हाथ में था, तो ये भी सही है। और व्हीलर के अनुसार सिंधु क्षेत्र की शासन व्यवस्था मध्यम वर्गीय जनतांत्रिक थी, तो ये भी सही है। तो ये चारों ही कथन सही हैं, तो ये सभी चार इसका आंसर आ जाएगा। हड़प्पाकालीन लिपि के विषय में निम्न में से कौन सा एक अधिक संभावित है? हड़प्पा की जो लिपि है उनमें से निम्न में से कौन सा एक संभावित है? यह निश्चित रूप से द्रविड़ है। हड़प्पा की लिपि यह निश्चित रूप से संस्कृत समूह से है। तो आपको ये तो मालूम है कि जो हड़प्पा की लिपि है उसके अब तक लगभग 400 अक्षर हैं, उनकी खोज की जा चुकी है। और ये कैसी लिपि है? भाव चित्रात्मक, जिसको अपन बेस्टोफेदोम भी कहते हैं। तो ये वर्णानुक्रमिक नहीं बल्कि मुख्यतः चित्रित है, तो ये भी सही है। इस लिपियों में प्रयुक्त भाषा का निश्चित ही सुमेरियन संबंध है। तो क्या करना अपन, निम्न से कौन सा एक अधिक संभावित है? तो ये अधिक संभावित के अंदर अपना आंसर आ जाएगा कि यह लिपि यह है चित्रित, यानी ये भाव चित्रात्मक थी, तो यह लिपि वर्णाक्रमिक नहीं होकर के चित्रित थी। तो आंसर थर्ड कर लो आप इसका। 161 में सत्य कथन को पहचान पहचान करें। सिंधु घाटी में चांदी के सिक्के चलते थे, सिंधु घाटी में तांबे के सिक्के चलते थे, सिंधु घाटी में आहत सिक्के प्रचलित थे और उपरोक्त में से कोई नहीं। तो सिंधु घाटी में किसी भी प्रकार के कोई सिक्के नहीं चलते थे, तो इसका आंसर चार आ जाएगा। अगला क्वेश्चन देखो, सिंधु वासी मनोरंजन के लिए किन साधनों से परिचित नहीं थे? पशु पक्षियों का युद्ध देखना, घुड़दौड़ करना, नृत्य देखना, चौपड़ या शतरंज खेलना। तो उस समय घोड़े थे ही नहीं, तो इसके अंदर आपका आंसर दो आ जाएगा। 162 में आप दो कर दो, घुड़दौड़ भाई घोड़े उस समय नहीं थे। जो अपन को सूर कोटड़ा से घोड़े के अवशेष मिले हैं वो ऊपरी स्तर में मिले हैं, यानी वो हड़प्पा के बाद के हैं। निम्नलिखित स्थलों में से किसी एक स्थल की खुदाई प्रस्तर युग से हड़प्पा संस्कृति तथा वास और सांस्कृतिक विकास का प्रमाण देती है। तो हड़प्पा युग से आगे तक आप देखोगे तो मेहरगढ़ है, यहाँ से अपन को आगे हाँ, प्रस्तर युग से लेकर के आगे तक की संस्कृति लगातार अपन को मिलती है। आगे देखो, निम्नलिखित में से कौन सी संस्कृति उत्तर हड़प्पाकालीन नहीं है? उत्तर हड़प्पाकालीन यानी हड़प्पा के बाद की कौन सी नहीं है? तो कब्रिस्तान असंस्कृति, दूसरा है झांगर संस्कृति, दूसरा क्या दे रखा है? झांगर संस्कृति, तीसरा है गंगा घाटी ताम्रनिधि संस्कृति और चौथा है आमरी संस्कृति। तो इसका आंसर आ जाएगा आमरी संस्कृति। अगला देखो, कालीबंगा का उत्खनन सर्वप्रथम किसने करवाया था? तो उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी के अंदर अमलानंद घोष है, उन्होंने करवाया और उन्नीस सौ इकसठ से 69 तक फिर बी बी लाल और बी के थापर ने किया। तो इसका आंसर दो आ जाएगा। चन्हूदड़ो के प्रथम उत्खननकर्ता कौन थे? तो चन्हूदड़ो है, वहाँ के जो प्रथम उत्खननकर्ता है वो एन जी मजुमदार थे। चन्हूदड़ो में क्या चीज़ मिली है? वक्राकार ईंटें मिली हैं और मनका बनाने का कारखाना भी अपन को मिला है। चन्हूदड़ो कहाँ है? सिंध पाकिस्तान में है। सिंधु सभ्यता और सुमेर सभ्यता में अंतर किससे प्रकट होता है? ईंट का व्यवहार, मोहर बनाने की कला, लिपि का व्यवहार और मंदिर निर्माण। तो इनमें से मंदिर का निर्माण है वो सिंधु सभ्यता में नहीं होता है, जबकि सुमेरियन सभ्यता में होता है। तो आपका आंसर चार आ गया। अनाज की दवनी के चबूतरे निम्नलिखित स्थलों में से कहाँ पर मिले हैं? अपन को अच्छी तरह ध्यान है कि अनाज की दवनी के जो चबूतरे हैं वो अपन को कहाँ पर मिलते हैं? हड़प्पा में मिलते हैं। छः छः की संख्या के अंदर दो पंक्तियों में मिलते हैं। तो ये इसका आंसर चार आ गया। वन सिक्स नाइन देखो, सिंधु घाटी में पकाई गई मिट्टी की पाइप नुमा नालियाँ कहाँ से मिली हैं? तो पाइप नुमा नालियाँ हैं वो अपन को चन्हूदड़ो से मिलती हैं। और लकड़ी की नालियाँ कहाँ से मिलती हैं? कालीबंगा से मिलती हैं। तो इसका आंसर क्या आ गया? एक, चन्हूदड़ो, चन्हूदड़ो। आगे देखो 170 के अंदर सिंधु घाटी में लकड़ी के खोखले तने से बनी नालियाँ कहाँ मिली? तो अभी मैंने आपको बताया था ये अपन को कालीबंगा से मिली हैं। तो थैंक यू डियर स्टूडेंट्स, अगले वीडियो के अंदर और क्वेश्चन के साथ में आपके साथ में एक वीडियो लेकर के आएंगे। आप इस चैनल को अपने दोस्तों के साथ में शेयर करो, वीडियो को शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और अच्छा लगे तो लाइक करो और किसी प्रकार की कोई कमेंट्स हो तो कमेंट सेक्शन में आप अवश्य दें। Thank you very much. Stay home, stay safe. Okay.